Next we are having fractional distillation. तो Fractional Distillation ऑलमोस्ट थोड़ा सा सिमिलर होता है डिस्टिलेशन की तरह। इसमें क्या होगा कि अगर आपके पास कोई भी दो Miscible Liquids हैं, मतलब पूरे लिक्विड्स अच्छे से मिक्स हुए हुए हैं, वो लिक्विड्स को आपको सेपरेट करना है तो आप Fractional Distillation का प्रोसेस यूज़ करोगे। डिस्टिलेशन में आप यूज़ करते थे प्योर लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए, इसमें आप यूज़ करोगे कोई भी दो Miscible Liquids हैं, मिक्स लिक्विड्स हैं, दोनों को सेपरेट करने के लिए आप कौन सा प्रोसेस यूज़ करोगे, डिस्टिलेशन प्रोसेस। पर इसका मेन प्रिंसिपल क्या होगा कि जो आपने दो लिक्विड यूज़ किए हैं वो लिक्विड्स का बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंट होना चाहिए। बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंट होने पे क्या होगा कि एक का जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा वो फटाफट इवेपोरेट करके ऊपर आ जाएगा, जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा वो नीचे रह जाएगा। ऐसे आप उसको सेपरेट कर सकते हो। तो देखो हमारे पास ये स्ट्रक्चर है फॉर द Fractional Distillation. इसमें भी क्या होगा कि आप डिस्टिलेशन फ्लास्क यूज़ करोगे, बट इसमें न्यू क्या है, बस आप यहाँ पे एक Fractionating Column यूज़ करोगे। Fractionating Column में एक्चुअली पता क्या होता है, इसमें बीड्स लगी होती हैं, वो बीड्स क्या करती है, यहाँ पे लोअर पे टेम्परेचर को मतलब हाई रखते हैं, टेम्परेचर ज़्यादा होता है, और यहाँ पे टेम्परेचर कम होता है, ठीक है। तो वो टेम्परेचर को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे Fractionating Column लगी होती है। इसमें भी वैसे ही होगा कि आपने क्या करना है, एक दो जो लिक्विड मिसिबल होंगे उसमें फ्लास्क में ले लेनी है, उसको हीट करना स्टार्ट कर देना है। हीट करने पर क्या होगा कि जो कम बॉइलिंग पॉइंट वाला होगा वो इवेपोरेट करना स्टार्ट कर जाएगा। इवेपोरेट करके वो Fractionating Column में आएगा। Fractionating Column यहाँ पे जो टेम्परेचर होगा वो ज़्यादा होगा, गर्म होगा, ऊपर जाके थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। ठंडा होने के बाद वो वाटर आउटलेट में जाएगा, उसमें टेम्परेचर और, और ज़्यादा कम हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा। ठंडा होने के बाद वो क्या करेगा, एज अ सेपरेट लिक्विड वो बाहर आ जाएगा, ठीक है, ऐसे इस रेसिड्यू में। तो इसको हम मेनली Petrochemical Industry में यूज़ करते हैं, जब आपने रिफाइंड Crude Oil को सेपरेट करना हो, रिफाइन करना हो Crude Oil को, ठीक है, या आपने Gasoline, Diesel, Kerosene, इन सभी कंपोनेंट्स में इसको सेपरेट करना हो, ठीक है।